यदि आपके NEET में Marks कम आए हैं और आप इस साल ड्रॉप नहीं करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इस वीडियो में हम ऐसे Courses की बात करेंगे जो कि आप MBBS या BAMS के अलावा भी कर सकते हैं एंड इन सभी Courses का काफ़ी अच्छा स्कोप है एंड इनमें एडमिशन भी आसानी से मिल जाता है। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं बी फार्मा की। यह एक अंडर ग्रेजुएट डिग्री कोर्स है। इसमें आपको ड्रग्स एंड मेडिसिन केमिस्ट्री के बारे में पढ़ना होता है। ये चार साल का कोर्स है जिसका काफ़ी अच्छा खासा स्कोप है। आपकी जॉब एज अ फार्मासिस्ट किसी गवर्नमेंट हॉस्पिटल में लग सकती है। इसके बाद हम बात करते हैं फिजियोथेरेपिस्ट की। फिजियोथेरेपिस्ट का भी आजकल बहुत अच्छा स्कोप है एंड इसमें बीमारी का इलाज एक्सरसाइज एंड एक्वाप्रेशर मेथड से किया जाता है। सर्वाइकल पेन के लिए आजकल सभी फिजियोथेरेपिस्ट को ही प्रेफर करते हैं। इसके बाद आता है बीएससी नर्सिंग। किसी हॉस्पिटल में डॉक्टर के बाद यदि स्थान मिलता है तो वो मिलता है नर्स को। यदि आप फीमेल हैं तो ये कोर्स करना आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। इस फील्ड में जॉब की कमी नहीं है, यहाँ तक कि एम्स में भी इसका काफ़ी अच्छा खासा स्कोप है। इसके बाद है बीएससी इन ओटी यानी कि बीएससी इन ऑपरेशन थिएटर्स। इसे करने के बाद आप किसी बड़े हॉस्पिटल में वर्क कर सकते हैं एज अ टेक्नोलॉजिस्ट। ये भी तीन साल का कोर्स होता है। इसके अंदर मेडिकल मैनेजमेंट व एनेस्थीसिया वगैरह आते हैं। इसके बाद हमने रखा है बीएससी रेडियोलॉजी। यह एक पैरामेडिकल प्रोफेशनल कोर्स है। इसके अंदर अल्ट्रासाउंड, एक्सरे, सीटी स्कैन एवं एमआरआई डिपार्टमेंट आते हैं। तो इस कोर्स करने को करने के बाद आप किसी डायग्नोस्टिक सेंटर पर वर्क कर सकते हैं। इसमें भी काफ़ी अच्छी सैलरी मिलती है। Then इसके बाद है सैनिटरी इंस्पेक्टर। यह भी एक प्रोफेशनल कोर्स है। इसे करने के बाद आपकी job railway, five star hotel या फिर डिस्ट्रिक्ट काउंसिल में लग सकती है। इसका काम food and drug safety management करना होता है और इसकी भी काफ़ी अच्छी खासी सैलरी होती है। एंड लास्ट में है बी ओ टी यानी कि bachelor in occupational therapy. Occupational therapist का वर्क किसी पेशेंट की मेंटल और फिजिकल इलनेस को ठीक करना होता है with the help of different latest methods. तो आप ये सभी Courses कर सकते हैं। तो आजकल इन सभी Courses की भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है और सभी मेडिकल लाइन से संबंधित है। इसलिए मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा, यदि आपको पूरा विश्वास है कि नेक्स्ट ईयर NEET क्लियर हो जाएगा तो ही ड्रॉप कीजिए, वरना इनमें से किसी में एडमिशन ले लीजिए, क्योंकि टाइम वेस्ट करने से कोई फ़ायदा नहीं है। वैसे इसके अलावा कुछ और भी Courses हैं जो आप कर सकते हैं, उन पर भी हम जल्द ही वीडियो बनाएंगे। Thank you very much.